महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर आप सबों का मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूँ और भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना करता हूँ कि जस, कीर्ति, धन्य, धान्य, वैभव आपको भरा रहे। जय भोलेनाथ। और एक आज हम कथा सुनाते हैं कि भोलेनाथ का चढ़ा हुआ प्रसाद क्यों नहीं लोग खाते हैं, क्यों नहीं प्रसाद ग्रहण करते हैं, इसके बारे में हम जानकारी देंगे। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। हम सभी देवी देवताओं का प्रसाद ग्रहण करते हैं, लेकिन महादेव जी के प्रतीक शिवलिंग पर चढ़ा प्रसाद हम ग्रहण नहीं करते हैं। इसके पीछे मान्यता है कि शिव जी के मुख से चंडेश्वर नामक गण प्रकट हुआ था। चंडेश्वर गण जो था वो भूत प्रेतों का प्रधान था। शिवलिंग पर चढ़ा हुआ प्रसाद चंडेश्वर का भाग होता है। चंडेश्वर का अंश यानी प्रसाद ग्रहण करना भूत प्रेतों का अंश ग्रहण करना माना जाता है, इसलिए कहा जाता है कि शिवलिंग पर चढ़ा प्रसाद नहीं खाना चाहिए। शिव पुराण कहता है कि शिव जी का प्रसाद सभी प्रकार के पापों को दूर करने वाला है। जो शिव जी के प्रसाद के दर्शन भी कर लेता है उसके असंख्य पाप नष्ट हो जाते हैं। फिर प्रसाद ग्रहण करने के पुण्य का तो अनुमान ही नहीं लगाया जा सकता। जहाँ तक चंडेश्वर की बात है तो सभी शिवलिंग पर चढ़ा हुआ प्रसाद चंडेश्वर का भाग नहीं होता। जिस शिवलिंग का निर्माण साधारण पत्थर, मिट्टी एवं चीनी मिट्टी से होता है, उन शिवलिंग पर चढ़ा प्रसाद नहीं खाना चाहिए। इन शिवलिंगों पर चढ़ा प्रसाद किसी नदी अथवा तालाब में प्रवाहित कर देना चाहिए। धातु से बने शिवलिंग एवं पारद के शिवलिंग पर चढ़ा हुआ प्रसाद चंडेश्वर का अंश नहीं होता है, यह महादेव का भाग होता है, इसलिए इन्हें ग्रहण करने से दोष नहीं लगता है। शिवलिंग के साथ शालिग्राम होने पर भी दोष समाप्त होता है, इसलिए शालिग्राम के साथ शिवलिंग की पूजा करके शिवलिंग पर चढ़ा हुआ प्रसाद खाने से किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता। जो प्रसाद शिवलिंग के ऊपर चढ़ाया नहीं गया है और शिव की साकार मूर्ति को अर्पित किया गया हो, वह प्रसाद ग्रहण करने से भी किसी तरह की हानि नहीं होती है, बल्कि शिव की कृपा होती है। बोलो हर हर महादेव।